जय श्री राम। मैं देवानंद गुरुजी अथर्ववेदाचार्य आज आपको बताऊंगा कई चीज़ें धनतेरस से संबंधित। धनतेरस के दिन दीपदान करने का हमारे शास्त्रों में सर्वाधिक महत्व है। ऐसा करने से अकाल मृत्यु का भय समाप्त हो जाता है। यमराज का आशीर्वाद प्राप्त होकर आयु में वृद्धि होती है। इसके लिए सूर्यास्त के बाद आप आटे का चौमुखी तेल का दीपक बनाएं और उसे घर के मुख्य द्वार पर दाईं तरफ रख दें। उसमें बत्ती डालें। ध्यान रखें कि बत्ती का मुंह दक्षिण दिशा की तरफ हो। फिर दीपक प्रज्वलित करके उसमें कुमकुम व हल्दी द्वारा पूजन करें। अक्षत पुष्प चढ़ाएं। फिर उसमें थोड़ी सरसों, एक कौड़ी का सिक्का डालें। साथ ही तेरह साबुत काली मिर्च डालें और फिर मृत्यु के देवता यमराज से प्रार्थना करें कि परिवार के सभी सदस्यों पर उनकी दया दृष्टि बनी रहे। हम सभी का पर अकाल मृत्यु का भय समाप्त होकर हमें दीर्घ आयु प्रदान करें। साथ ही किसी जरूरतमंद व्यक्ति की मदद भी करें। दीपक, रुई, तेल, माचिस दान देते हैं तो यम देवता प्रसन्न होते हैं और आपके जीवन से अकाल मृत्यु का भय ही भय भी समाप्त हो जाता है और माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर सदैव बनी रहेगी। धन्यवाद।